Hello guys once again welcome to my YouTube channel knowledge adda. तो आज के वीडियो में हम लोग p block एलिमेंट का लेक्चर नंबर थ्री देखने वाले हैं, जिसमें हम लोग देखेंगे boron तथा सिलिकॉन के मध्य विकर्ण संबंध, या जिसे हम लोग कहते हैं diagonal relationship between boron and silicon. So guys देखिए एग्जाम में कोई ना कोई एक विकर्ण संबंध हर साल आता है और इस साल भी चांसेस हैं कि कोई ना कोई एक diagonal relationship एग्जाम में आ जाए, चाहे एस ब्लॉक के एलिमेंट की बात हो, चाहे p block एलिमेंट की बात हो। एस ब्लॉक एलिमेंट में भी मैंने आप लोगों को दो तीन विकर्ण संबंध बताया हुआ है और यहाँ पे हम लोग p block एलिमेंट में boron और सिलिकॉन के बीच जो है वो diagonal relationship देखने वाले हैं। इसके अलावा एस और p block एलिमेंट के काफ़ी सारे वीडियो चैनल पर अपलोड हो चुके हैं, जिसका प्लेलिस्ट आप लोगों को नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, उसका लिंक, या फिर आप प्लेलिस्ट में भी जा करके चेक कर सकते हो। तो चलिए मैं आप लोगों को सबसे पहले इसे पीरियोडिक टेबल में एक्सप्लेन करती हूँ, देन उसके बाद हम लोग ये नोट्स भी देखेंगे और यहाँ पे हम लोग डेफिनेशन भी देखेंगे कि विकर्ण संबंध का मतलब क्या होता है और काफ़ी सारे एग्जाम्पल भी मैं आप लोगों को यहाँ पर बताने वाली हूँ। सो गाइज यहाँ पे हम लोग देख रहे हैं आवर्त सारणी, जिसको हम लोग कहते हैं पीरियोडिक टेबल। तो जितना हाईलाइट किया हुआ है वो सारे p block के एलिमेंट के अंतर्गत आते हैं। अब हम बात करते हैं कि क्या होता है diagonal relationship. तो गाइस diagonal relationship समझने के लिए आपको ध्यान देना पड़ेगा पीरियोडिक टेबल में ये जो आपका सेकंड आवर्त है और थर्ड आवर्त है, यहीं पे हम लोग देखेंगे पूरा विकर्ण संबंध। तो सेकंड आवर्त में आपका कौन कौन सा एलिमेंट है, lithium, beryllium, boron, carbon, nitrogen, oxygen और ये फ्लोरीन। और थर्ड आवर्त में आपका कौन कौन सा एलिमेंट है, sodium, magnesium, aluminium, silicon, phosphorus, sulphur, chlorine. तो दोनों आवर्त को आप लोगों को ध्यान में रखना है। अब देखिए क्या होगा इस इसमें का जो एक आवर्त है वो दूसरे आवर्त के अगले ग्रुप के साथ जो है वो विकर्ण संबंध दर्शाते हैं, मतलब उनका जो काफी सारा जो प्रॉपर्टीज होगा वो एक दूसरे से मिलता जुलता होगा। यहाँ पे हम लोग इस चैप्टर मतलब इस टॉपिक में हम लोग boron और सिलिकॉन के बारे में पढ़ रहे हैं। तो आप लोग देखोगे ये जो boron है वो थर्टीन नंबर का ग्रुप है और ये जो सिलिकॉन है वो चौदह नंबर का ग्रुप है। मतलब देखा जाए तो boron और सिलिकॉन दोनों अलग अलग ग्रुप से जो है वो डिपेंड रखते हैं, मतलब दोनों अलग अलग ग्रुप से जो है वो है, बट फिर भी boron और सिलिकॉन के काफ़ी सारे प्रॉपर्टीज एक दूसरे से मिलते जुलते हैं। मतलब यहाँ पे boron और सिलिकॉन एक दूसरे के साथ विकर्ण पोजीशन पर स्थित है, इस इस वजह से boron और सिलिकॉन के काफ़ी सारे गुण एक दूसरे से मिलते जुलते हैं और इसे ही हम लोग विकर्ण संबंध या फिर diagonal relationship कहते हैं। बात करें अगर कार्बन और फास्फोरस की, तो ये भी एक दूसरे के साथ विकर्ण पोजीशन पर स्थित है, इस वजह से कार्बन और फास्फोरस के भी काफ़ी सारे गुण एक दूसरे से मिलते हैं। उसी प्रकार नाइट्रोजन और सल्फर के भी काफ़ी सारे गुण मिलते हैं और ऑक्सीजन और क्लोरीन के भी काफ़ी सारे गुण मिलते हैं। एस ब्लॉक की हम लोग बात करें तो लिथियम और मैग्नीशियम की भी काफ़ी सारे गुण एक दूसरे से मिलते हैं और बेरिलियम और एल्यूमिनियम के भी काफ़ी सारे गुण एक दूसरे से मिलते हैं और यही सब आप लोगों का विकर्ण संबंध कहलाता है। हालांकि दोनों अलग अलग ग्रुप से जो है वो दोनों अलग अलग ग्रुप से हैं, जैसे कि boron ग्रुप थर्टीन का है, सिलिकॉन ग्रुप फोर्टीन का है, फिर भी इनके काफ़ी सारे ग्रुप, काफ़ी सारे गुण एक दूसरे से मिलते जुलते हैं गाइज, और यही आप लोगों का विकर्ण संबंध या फिर डायगोनल रिलेशनशिप कहलाता है। तो चलिए अब हम लोग इसको नोट्स में देख लेते हैं और भी अच्छे से। सो गाइस यहाँ पे मैं आप लोगों को सबसे पहले इसका डेफिनेशन बता देती हूँ कि boron जो कि ग्रुप ग्रुप थर्टीन से है और सिलिकॉन जो कि ग्रुप फोर्टीन से है, भिन्न ग्रुप से है, फिर भी ये दोनों तत्व तथा उनके यौगिक आपस में समानता प्रदर्शित करते हैं और यही समानता आपका विकर्ण संबंध या फिर विकर्ण संबंध के कारण यह समानता हमको जो है वो शो होता है। तो यहाँ पे मैंने छोटा सा जो पीरियोडिक टेबल है उसका यहाँ पे लिखा हुआ है ताकि आप लोग अच्छे से समझ जाओ। यहाँ पे सेकंड आवर्त और थर्ड आवर्त और ये group one two thirteen fourteen fifteen sixteen seventeen. तो यहाँ पे आप देखिए लिथियम मैग्नीशियम के साथ, बेरिलियम एल्यूमिनियम के साथ, boron silicon के साथ, कार्बन फास्फोरस के साथ, नाइट्रोजन सल्फर के साथ और ऑक्सीजन जो है वो क्लोरीन के साथ विकर्ण संबंध दर्शाते हैं। सो गाइस आज के वीडियो में हम लोग boron और सिलिकॉन के विकर्ण संबंध के बारे में देखने वाले हैं। तो हम लोग इस टॉपिक में ये देखेंगे कि boron और सिलिकॉन के कौन-कौन से गुण हैं जो एक दूसरे से काफी मिलते जुलते हैं, जबकि ये अलग-अलग ग्रुप से हैं। boron आपका ग्रुप नंबर थर्टीन से है और सिलिकॉन आपका ग्रुप नंबर फोर्टीन से है। अलग-अलग ग्रुप में होने के बावजूद भी इनके काफी सारे गुण एक दूसरे से मिलते जुलते हैं। तो चलिए देखते हैं, अगर क्वेश्चन एग्जाम में आता है तो अगर आप लोग आठ प्रॉपर्टीज भी लिखते हो, आठ गुण भी लिखते हो तो आपको फुल मार्क्स मिल जाएंगे। तो दोनों तत्वों की समानता निम्नांकित विवरण से स्पष्ट होती है। तो गाइस सबसे पहले हम लोग प्राप्ति देख लेते हैं। boron तथा सिलिकॉन दोनों ही स्वतंत्र अवस्था में प्रकृति में नहीं पाए जाते हैं और केवल अपने ऑक्सी यौगिक के रूप में पाए जाते हैं, जैसे कि बोरेट तथा सिलिकेट। सो गाइस अगर हम लोग boron और सिलिकॉन का देखेंगे तो कभी भी ये हमको प्रकृति में ऐसे ही नहीं मिलते हैं, मुक्त अवस्था में नहीं मिलते हैं, हमेशा ये अपने ऑक्सी एसिड के साथ ही मिलते हैं। जैसे कि मैंने आप लोगों को पिछले वीडियो में boron के काफ़ी सारे ऑक्सी अम्लों के बारे में बताया हुआ है, जैसे कि बोरेट, बहुत सारा मैंने आप लोगों को बताया हुआ है, आप लोग एक बार लेक्चर नंबर टू जरूर देखना। तो यहाँ पे यही कहा जा रहा है कि boron और सिलिकॉन के जो ऑक्सी अम्ल होते हैं उसी के रूप में ये हमें प्रकृति में जो है वो मिलते हैं। जैसे कि boron के ऑक्सी अम्ल आपका बोरेट हो गया और सिलिकॉन के ऑक्सी अम्ल आप लोगों का सिलिकेट हो गया। तो कभी भी हमको boron और सिलिकॉन हमें प्रकृति में बोरेट और सिलिकेट के रूप में जो है वो मिलते हैं। तो ये तो हुआ गाइस प्राप्ति। तो हम लोग यहाँ पे ये देखें कि दोनों का जो प्राप्ति है वो लगभग एक जैसे ही है, तो ये गुण जो है वो दोनों में समान रखते हैं। अब चलिए हम लोग और भी सो गाइस अब हम, अब हम लोग प्रॉपर्टीज नंबर टू देख लेते हैं। अधात्विक प्रकृति है जिसको हम लोग कहते हैं non metallic nature. So guys metal क्या होते हैं जिसमें हम लोग आसानी से विद्युत धारा प्रवाहित कर लेते हैं। मेटल जैसे कि लोहा, सोना, चांदी, एल्यूमिनियम, ये सारे क्या होते हैं, मेटल होते हैं जिसमें आसानी से इलेक्ट्रिक करंट सप्लाई हो जाते हैं, जो कि विद्युत के सुचालक होते हैं, मतलब कंडक्टर होते हैं। और अगर हम लोग नॉन मेटेलिक की बात करें तो नॉन मेटल वो होते हैं जो कि मेटल नहीं होते हैं पहली बात तो, और जो कि विद्युत के कुचालक होते हैं, जिस जिसमें अगर हम लोग विद्युत धारा प्रवाहित करें या फिर इलेक्ट्रिक करंट सप्लाई करें तो उसमें आसानी से इलेक्ट्रिक करंट सप्लाई नहीं हो सकता है। तो यहाँ पे जो boron है और जो सिलिकॉन है, दोनों ही जो है वो विद्युत के कुचालक होते हैं, मतलब दोनों ही नॉन मेटल होते हैं। ये दोनों जो है वो धातु नहीं होते हैं, ये दोनों ही अधातु होते हैं। दोनों ही एलिमेंट अधातु नॉन मेटल होते हैं तथा दोनों ही विद्युत के कुचालक होते हैं। दोनों एलिमेंट का गलनांक उच्च होता है, दोनों का जो मेल्टिंग पॉइंट है वो काफ़ी ज़्यादा हाई होता है। तो ये दोनों, ये काफ़ी सारे गुण हैं जो boron और सिलिकॉन में एक जैसे हमको दिखाई दे रहे हैं। तो यहाँ पे समझ में आया आप लोगों को कि boron और सिलिकॉन दोनों ही नॉन मेटल होते हैं। ये तो हुआ गई इसका नॉन मेटेलिक नेचर। अब चलिए थर्ड नंबर का हम लोग देखते हैं निष्कर्षण। boron तथा सिलिकॉन दोनों का ही समान विधियों द्वारा निष्कर्षण किया जाता है। निष्कर्षण मतलब आप लोग समझ रहे हो गाइस कि कैसे हम लोगों को, जैसे कि boron के ऑक्साइड है, सिलिकॉन के ऑक्साइड है, उससे हमको कैसे शुद्ध boron और शुद्ध सिलिकॉन हमको मिल सकता है। तो चलिए देखते हैं। यहाँ पे देखिए boron का ऑक्साइड है बी टू ओ थ्री और ये है आपका सिलिकॉन सिलिका ऑक्साइड जैसे कि एस आई ओ टू, दोनों ऑक्साइड है। अगर हम लोग इसका रिएक्शन एम जी के साथ कराते हैं, देखिए यहाँ पे आप देख रहे हो B two O three plus three M G और S I O two plus two M G, दोनों का रिएक्शन हम लोग मैग्नीशियम के साथ करा रहे हैं। तो दोनों का हम लोग निष्कर्षण जो है वो सेम विधि द्वारा करा रहे हैं, मतलब दोनों में ही हम लोग मैग्नीशियम का रिएक्शन करा रहे हैं। और जैसे हम लोग इसका निष्कर्षण कराते हैं, ये जो आपका बी टू है मतलब जो boron है वो अलग हो जाता है, बाकी ये जो एम जी है वो इस ऑक्सीजन के साथ आकर के जुड़ जाता है और आपका बन जाएगा थ्री एम जी ओ। सेम यहाँ पर इसके साथ भी यही होता है, सिलिकॉन जो है वो यहाँ से अलग हो जाते हैं, मतलब इनका यहाँ से निष्कर्षण हो जाता है और ये जो आपका एम जी है वो इस ऑक्सीजन के साथ मिलकर के मैग्नीशियम ऑक्साइड बना करके यहाँ से बाहर निकल जाते हैं। इस प्रकार हमको निष्कर्षण के द्वारा, दोनों की समान विधियों से निष्कर्षण के द्वारा हमें शुद्ध अवस्था में boron और सिलिकॉन जो है वो मिल जाते हैं। तो हम लोगों ने यहाँ पर ये देखा कि boron और सिलिकॉन के दोनों के प्रॉपर्टीज लगभग सेम है, चाहे उनकी प्राप्ति की बात हो, चाहे उनके नेचर की बात हो कि वो मेटल है कि नॉन मेटल है, चाहे उनके निष्कर्षण की बात हो, सब चीज़ दोनों है जो है वो दोनों में बिल्कुल सेम है। अब चलिए हम लोग चौथे नंबर का देख लेते हैं जिसका नाम है ऑक्साइड। अब हम लोग इस यहाँ पर boron और सिलिकॉन के ऑक्साइड के बारे में भी देख लेते हैं। दोनों ही ऑक्सीजन के साथ गर्म किए जाने पर ऑक्साइड बनाते हैं। अगर हम लोग दोनों एलिमेंट का रिएक्शन ऑक्सीजन के साथ कराएंगे तो स्वाभाविक सी बात है ऑक्सीजन के एटम इस boron और सिलिकॉन के साथ जुड़ कर जुड़ जाएंगे तो ये हमारा ऑक्साइड कहलाएगा। तो यहाँ पे देखिए boron फोर boron का रिएक्शन हम लोग थ्री ओ टू के साथ ऑक्सीजन के साथ कराते हैं तो ये आपका बन जाता है boron ऑक्साइड, मतलब two B two O three. Same यहाँ पे सिलिकॉन का रिएक्शन भी अगर हम लोग ओ टू के साथ कराते हैं तो यहाँ पे भी आप लोगों का यहाँ पे भी आप लोगों का सिलिकॉन का ऑक्साइड यहाँ पे फॉर्म हो जाता है। तो दोनों का मेथड हम लोगों ने देखा कि सेम हम लोग अगर इसको ऑक्सीजन के साथ हीट करेंगे, गर्म करेंगे तो ये क्या बनाते हैं, ऑक्साइड बनाते हैं।
समझ आ रहा है गाइस आप लोगों को? तो यहाँ पे हम लोग पॉइंट वाइज वही चीज़ को लिख रहे हैं कि कार्बन और सिलिकॉन के, सॉरी boron और सिलिकॉन के कौन कौन से नेचर जो है वो एक दूसरे से मिलते जुलते हैं। अब चलिए हम लोग पाँचवें नंबर का देख लेते हैं हाइड्राइड। boron तथा सिलिकॉन दोनों ही वाष्पशील हाइड्राइड बनाते हैं जो कि सहसंयोजक होते हैं। अब देखिए हाइड्राइड क्या होता है, जिसमें हम लोग जो boron है या फिर सिलिकॉन है उसका रिएक्शन हाइड्रोजन के साथ कराते हैं। तो मैंने आप लोगों को boron फैमिली में ये बताया था इसके फिजिकल प्रॉपर्टीज़ में कि कभी भी boron जो है वो हाइड्रोजन के साथ डायरेक्टली रिएक्शन नहीं कर सकते, नहीं करते हैं, इनडायरेक्टली ये जो है वो आपस में रिएक्ट करते हैं। और यहाँ पर boron और सिलिकॉन दोनों ही हाइड्रोजन के साथ रिएक्शन करके हाइड्राइड बनाते हैं। तो देखिए बी टू एस सिक्स जो कि डाइबोरेन कहलाता है, इसके बारे में डिटेल हम लोग आगे और टॉपिक में देखेंगे, इसका अलग से टॉपिक है। और यहाँ पे है मोनोसिलेन जिसका फॉर्मूला है S I H S I S six. तो दोनों ही हाइड्रोजन के साथ रिएक्शन करके हाइड्राइड बनाते हैं और दोनों ही क्या होते हैं, वाष्पशील होते हैं। तो यहाँ तक क्लियर हो गई, इस पाँचवें नंबर का भी हमारा कंप्लीट होता है। अब चलिए छठवें नंबर का देख लेते हैं नाइट्राइड। तो देखते हैं दोनों के नाइट्राइड। दोनों नाइट्रोजन के साथ हाई टेम्परेचर पर या उच्च ताप पर संयोग करके रिएक्शन करके नाइट्राइड बनाते हैं। अगर हम लोग boron और सिलिकॉन दोनों एलिमेंट का रिएक्शन नाइट्रोजन के साथ कराते हैं तो दोनों ही नाइट्राइड बनाते हैं। जैसे कि यहाँ पे देख लीजिए two boron two B plus N two, यहाँ पे हम लोगों ने boron का रिएक्शन नाइट्रोजन के साथ कराया तो यहाँ पे आपका बन जाता है boron के नाइट्रेट, boron के नाइट्राइड टू बी एन। मतलब यहाँ पे सिंपली हमको नाइट्राइड बनाने, बनाने के लिए नाइट्रोजन के साथ इसका रिएक्शन कराना पड़ेगा। Three S I plus two N two, मतलब यहाँ पे आपका सिलिकॉन का भी नाइट्राइड बनेगा S I three N four. तो दोनों के ही नाइट्राइड बनते हैं। तो ये तो हुआ गया छठवें नंबर का। अब चलिए हम लोग सेवन्थ नंबर का देख लेते हैं, जिसमें हम लोग देखने वाले हैं दोनों के कार्बाइड। कार्बाइड मतलब क्या होता है, जिसमें कार्बन के साथ रिएक्शन कराते हैं। दोनों ही कार्बन के साथ उच्च ताप पर हाई टेम्परेचर पर सहयोग करके कार्बाइड बनाते हैं जो कि अत्यंत हार्ड होते हैं। अब देखिए यहाँ पे दोनों में समानता क्या है कि दोनों के ही कार्बाइड क्या होते हैं, बहुत ज़्यादा हार्ड होते हैं। जैसे कि जस्ट एग्जांपल मैंने लिखा हुआ है बी फोर सी थ्री और एस आई सी, मतलब यहाँ पे जो boron है और सिलिकॉन है दोनों ही कार्बन के साथ रिएक्शन करके कार्बाइड बना रहे हैं जो कि अत्यंत कठोर होते हैं। क्लियर होगा इसे आप लोगों को। अब चलिए आठवें नंबर का देख लेते हैं जल्दी से, जिसका नाम है हैलाइड, और ये आप लोगों का लास्ट पॉइंट है गाइस। दोनों तत्व हैलोजन से रिएक्शन करके हैलाइड बनाते हैं। सो गाइस हैलोजन क्या होते हैं, जो क्लोरीन, फ्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन, ये सब क्या होते हैं, आपके हैलोजन तत्व कहलाते हैं। और जब हम लोग आ, ये जो boron है और सिलिकॉन है इसका रिएक्शन किसी भी हैलोजन के एलिमेंट के साथ कराते हैं तो यहाँ पे हमारा हैलाइड बनता है। जैसे एग्जाम्पल के लिए B C L three, boron का रिएक्शन हम लोगों ने क्लोरीन के साथ कराया, क्लोरीन एक प्रकार का हैलोजन एलिमेंट है, तो यहाँ पे क्या बना, boron के हैलाइड, जिसको हम लोग कहते हैं बी सी एल थ्री। और S I C L four, यहाँ पे भी सिलिकॉन का रिएक्शन जब हम लोगों ने क्लोरीन के साथ कराया तो यहाँ पे भी हमारे पास सिलिकॉन के हैलाइड मिल गए।
अब इसमें क्या कहा जा रहा है गाइस कि अगर हम लोग boron और सिलिकॉन के दोनों हैलाइडों का रिएक्शन वाटर के साथ कराते हैं, देखिए यहाँ पे जो जल द्वारा शीघ्र ही बोरिक अम्ल तथा सिली, सिलिसिलिक अम्ल में अपघटित हो जाते हैं। मतलब देखिए, अगर हम लोग boron और सिलिकॉन दोनों के हैलाइड का रिएक्शन वाटर के साथ कराएँगे तो देखिए हमको क्या मिलेगा। यहाँ पे बोरिक एसिड मिलेगा और सिलिसिलिक एसिड मिलेगा। तो देखिए B C L three plus three H two O तो यहाँ पे दोनों आपस में रिएक्ट करके पहली बात तो एच का थ्री मॉलिक्यूल यहाँ से बाहर निकलेगा। यहाँ पे आप देख रहे हो थ्री एच और यहाँ पे थ्री सी एल तो दोनों दोनों जो है वो थ्री थ्री है तो यहाँ पे ये जो है वो बाहर निकल जाएँगे थ्री एच सी एल और बाकी जो बचा है वो आपका बन जाएगा H three B O three. यहाँ पे आप लोग देखना, जो हाइड्रोजन की हाइड्रोजन है वो टोटल सिक्स है, थ्री इंटू टू इंटू क्या हो, थ्री इंटू टू इक्वल क्या होता है सिक्स। तो यहाँ पे टोटल सिक्स हाइड्रोजन है तो थ्री हाइड्रोजन तो यहाँ निकल गया और थ्री हाइड्रोजन ये जो है वो आपका इस तरीके से आ जाएगा। उसी प्रकार अगर हम लोग सिलिकॉन के हैलाइड का रिएक्शन भी वाटर के साथ कराते हैं तो सेम वही प्रोसेस होगा, चार एच के मॉलिक्यूल यहाँ से बाहर निकल जाएँगे और बाकी जो बचा है वो आपका क्या कहलाएगा, सिलिसिलिक एसिड। तो ये है गाइस टोटल आठ मैं आप लोगों को बताई हूँ जो कि आप लोगों को समझ आया होगा। बहुत ही ईजी है गाइस, प्रैक्टिस कीजिए रिएक्शन की, आप लोगों से बन जाएगा। और इस टॉपिक की तैयारी जरूर करना क्योंकि जो विकर्ण संबंध है वो एग्जाम में काफ़ी ज़्यादा पूछे जाते हैं। So thank you so much guys for watching.